साथियों, मैं Rakesh Purbiya स्वागत करता हूं मेरे YouTube channel RP education पर। तो कल हम पढ़ रहे थे रक्त के बारे में और रक्त के बारे में मैंने आपको बताया कि रक्त क्या होता है और रक्त के प्रकार क्या होते हैं। अब उसी के आगे चलते हैं हम परिसंचरण तंत्र, जिसका नाम है रक्त परिसंचरण तंत्र, इसकी जानकारी हम प्राप्त करेंगे कि रक्त परिसंचरण तंत्र क्या होता है। रक्त परिसंचरण तंत्र का मतलब यही होता है कि रक्त का पूरे शरीर के अंदर बहना, फ्लो होना, शरीर के प्रत्येक भाग तक रक्त का पहुंचना। अब ये जो रक्त शरीर के प्रत्येक भाग तक पहुंचता है, उनको ले जाने और लाने के लिए कुछ विशेष प्रकार की वाहिकाएं पाई जाती है जो रक्त को ले जाती है और रक्त को वापस शरीर में लाती है। ये प्रोसेस पूरा चलता रहता है। तो इसको मैं बता रहा हूँ रक्त परिसंचरण तंत्र के माध्यम से। देखिए, मैंने एक डायग्राम बनाया हुआ है। ये जो ऊपर वाला जो मैंने पोर्शन बनाया है, इसको मैंने मानव के शरीर से बाहर निकाल के बता रखा है। ध्यान से देखिए, ये जो पूरा जो चित्र है, ये वाला ऊपर वाला जो पोर्शन, ये सभी मानव के शरीर में पाया जाने वाला भाग है ये सभी। तो इसको बड़ा करके आपके सामने डिस्क्राइब किया गया है कि किस तरह से रक्त परिसंचरण तंत्र हमारे शरीर में काम करता है। ये हमारा ऊपर की तरफ देखिए फेफड़े हैं जो किससे जुड़े हुए हैं, ऊपर वाली श्वास नली और ये दोनों श्वसनी जो मैंने आपको समझाया था, दोनों श्वसनी दोनों फेफड़ों में प्रवेश कर रही है। इन फेफड़ों में जो क्रिया होती है वो बाह्य श्वसन की क्रिया होती है और इन फेफड़ों से जो शिराएं निकलती है उसको बोलते हैं फुफ्फुस शिरा, और दूसरे वाले फेफड़े में जो शिरा धमनी प्रवेश करती है उसको बोलते हैं फुफ्फुसीय धमनी कहते हैं। अब फुफ्फुसीय शिरा और फुफ्फुसीय धमनी दोनों कहाँ जुड़ी हुई होती है? हमारे हृदय के अंदर कनेक्टेड होती है और जुड़ी हुई होती है। और हृदय से ही एक धमनी और निकलती है, इसका नाम क्या कहते हैं, उसे धमनी कहा जाता है। और हृदय के अंदर एक शिरा प्रवेश करती है, उसे शिरा ही कहा जाता है। कंफ्यूज ना हो, यहाँ फुफ्फुसीय शिरा लिखा है या फुफ्फुस धमनी लिखा है, क्योंकि फुफ्फुस का मतलब फेफड़े, फेफड़ों से आने वाली शिरा फुफ्फुस शिरा और फेफड़ों में प्रवेश करने वाली धमनी फुफ्फुस धमनी कहलाती है। और हार्ट से निकलती है धमनी और हार्ट में प्रवेश करती है शिरा। अब ये जो मैंने पोर्शन बता रखा है, यहाँ आपको जो गुच्छे नुमा संरचना दिख रही है, हमारे शरीर के प्रत्येक अंग तक पहुंचने वाला रक्त के बारे में समझाया गया है कि हमारे शरीर के प्रत्येक अंग जिसको बोलते हैं उत्तक, क्या बोलते हैं उन्हें? उत्तक। कोशिकाओं के समूह को कहते हैं हम उत्तक। तो उत्तकों तक blood कैसे पहुंचता है? तो बारीक बारीक केशिकाएं होती है जो किसकी बनी होती है? उत्तक की बनी होती है। मतलब कोशिकाओं के समूह को हम क्या कहते हैं? उत्तक कहते हैं। तो वो पूरा जाल पूरे शरीर में फैला होता है। इस तरह यहाँ पर जो श्वसन की क्रिया होती है उसे आंतरिक श्वसन कहते हैं। बाहर श्वसन के अंदर मतलब सांस का वायुमंडल से सिर्फ फेफड़ों तक आना बाहर श्वसन कहलाता है। और आंतरिक श्वसन का मतलब शरीर के अंदर के प्रत्येक उत्तक तक श्वसन क्रिया होना, मतलब कि ऑक्सीजन का पहुंचना क्या कहलाता है? आंतरिक श्वसन कहलाता है। तो ये स्टूडेंट्स ये डायग्राम है किसका? रक्त परिसंचरण का डायग्राम। अब आगे चलते हैं कि रक्त परिसंचरण तंत्र के अंदर कौन कौन से मुख्य भाग काम करते हैं। तो देखिए, रक्त परिसंचरण तंत्र के मुख्य भाग कौन कौन से होते हैं देख लीजिए। पहला हृदय, दूसरा वाहिकाएं और तीसरा है परिसंचरण माध्यम रक्त। तो रक्त परिसंचरण तंत्र में के मुख्य भाग कौन कौन से हैं? हृदय, वाहिकाएं और परिसंचरण माध्यम रक्त। ये तीनों रक्त परिसंचरण तंत्र में मुख्य कार्य करते हैं। इसके अलावा एक परिसंचरण तंत्र हमारे शरीर में और पाया जाता है जिसका नाम है लसिका परिसंचरण तंत्र। तो दूसरा एक और परिसंचरण तंत्र है, मैं यहाँ लिखता हूं लसिका परिसंचरण तंत्र, और इसका मुख्य भाग है, मैं लिख देता हूं परिसंचरण माध्यम लसिका होती है। इसका परिसंचरण माध्यम कौन होता है? लसिका। तो रक्त परिसंचरण तंत्र में परिसंचरण माध्यम रक्त होता है और लसिका परिसंचरण तंत्र में परिसंचरण माध्यम कौन होता है? लसिका होता है। मनुष्य के अंदर जो परिसंचरण तंत्र पाया जाता है उसका नाम याद रखें, एग्जाम में पूछा जाता है, उसे कहते हैं बंद परिसंचरण तंत्र। तो मनुष्य के शरीर में जो रक्त परिसंचरण तंत्र पाया जाता है वो बंद परिसंचरण तंत्र पाया जाता है। क्यों कहते हैं बंद परिसंचरण तंत्र? तो समझिए, क्योंकि रक्त हमेशा वाहिकाओं के अंदर ही चलता रहता है। किसके अंदर चलता है? वाहिकाओं में रक्त चलता रहता है, तो उसे बोलते हैं रक्त परिसंचरण तंत्र। क्या बोलते हैं उसे? रक्त परिसंचरण तंत्र। अब आगे देखिए, मैं और कुछ इसके अंदर बताने वाला हूं आपको, ध्यान से देखिए। इसको मैं हटा देता हूं। मैंने अभी आपको एक शब्द लिया, रक्त परिसंचरण तंत्र में वाहिकाओं का मुख्य रोल है। किसका रोल है? वाहिका। तो हमारे शरीर में वाहिकाएं दो प्रकार की होती है। कितने प्रकार की होती है वाहिकाएं? दो प्रकार की होती है। तो वाहिकाओं के प्रकार, वाहिकाओं के प्रकार। पहली होती है धमनी और दूसरी होती है शिराएं। ये वाहिका हमारे शरीर में दो प्रकार की होती है, धमनी और शिराएं। धमनी का काम क्या है? धमनी हमारे शरीर में शुद्ध रक्त को प्रवाहित करती है। शुद्ध रक्त का मतलब है ऑक्सीजन वाला जो blood होता है उसको शरीर में प्रत्येक भाग तक कौन ले जाती है? धमनी ही ले जाती है। तो हृदय से शुद्ध रक्त को धमनी शरीर के प्रत्येक भाग तक ले जाती है। हृदय से शुद्ध रक्त को धमनी शरीर के प्रत्येक भाग तक ले जाती है। तो समझिए धमनी का काम क्या होता है? हृदय से शुद्ध रक्त को धमनी शरीर के प्रत्येक भाग तक क्या करती है? ले जाने का काम करती है। और शिराओं का काम क्या होता है उसको समझिए। शिराएं शरीर के प्रत्येक अंग से अशुद्ध रक्त को पुनः हृदय में लाती है और वो हृदय से कहाँ चला जाता है? फेफड़ों में चला जाता है। तो याद रखें, धमनी में हमेशा शुद्ध रक्त बहता है और शिराओं में अशुद्ध रक्त बहता है। तो मैं एक शॉर्ट लाइन लिख देता हूं, शिराएं अशुद्ध रक्त को ले जाती है। शुद्ध रक्त का मतलब होता है ऐसा रक्त जिसके अंदर ऑक्सीजन की मात्रा पर्याप्त मात्रा में हो, मतलब ऑक्सीजन पाई जाती है, वो शुद्ध रक्त कहलाता है। और शुद्ध रक्त धमनी के अंदर ही प्रवाहित होता है। और अशुद्ध रक्त शिराओं में प्रवाहित होता है जिसके अंदर कार्बन डाइऑक्साइड होती है। क्या होती है? Carbon dioxide. तो ये चीज आप समझ लीजिए, धमनी में शुद्ध रक्त बहता है और शिराओं में अशुद्ध रक्त बहता है। तो स्टूडेंट, मेरे हिसाब से आज आपको ये टॉपिक समझ में आया होगा। मैंने यहाँ रक्त परिसंचरण तंत्र के बारे में आपको डायग्राम के माध्यम से बताया और यह भी बताने की कोशिश की वाहिका कितने प्रकार की होती, दो प्रकार की होती, धमनी और शिराएं। और जो हमारे शरीर में रक्त परिसंचरण तंत्र पाया जाता है, बंद परिसंचरण तंत्र पाया जाता है। बंद इसलिए कहते हैं क्योंकि हमारे शरीर में जो रक्त होता है वाहिकाओं में प्रवाहित होता है, इसलिए इसका नाम पड़ गया है बंद परिसंचरण तंत्र। और लसिका परिसंचरण तंत्र भी हमारे शरीर का एक हिस्सा है और उसके अंदर कौन प्रवाहित होता है, उसका माध्यम क्या है, लसिका उसका माध्यम होता है। आज के लिए स्टूडेंट इतना ही। कल हम फिर मिलते हैं। जाने से पहले ये कहूँगा कि आप मेरे यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब कीजिए, लाइक कीजिए, शेयर कीजिए और बेल आइकन पर दबाना, घंटी पर क्लिक करना ना भूलें, जिससे आपको तुरंत नोटिफिकेशन मिल जाए। तो धन्यवाद। जय हिंद, जय भारत।